माननी दॉक्टर अनिल सुखदेव राय बोंडे डिमांड टु कन्वर्ट यहतमाल मुर्तिजापूर अचलपूर रेल्वे लाइन इन महारास्ट्रा इन्टु ब्रॉड गेज दन्यवाद उपसभापति महोदै मैं बहुँ प्रतिक्षित यहतमाल मुर्तिजापूर अचलपूर नैरोगेज शकुन्तला एक्स्प्रेस का रुपांतर ब्रॉड गेज में करने के वाबत जिरो और मैं बोल रहा हूँ स्वतंत्रपूर नकाल से विदर्ब कपास के लिए प्रसिद्ध है मैंचेस्टर का कपड़ा उद्ध्योग के लिए विदर्ब का कपास निर्यात किया जाता था उस वक्त कपास को ले जाने के लिए यहतमाल मुर्तिजापूर अचलपूर नैरोगेज शकुन्तला एक्स्प्रेस शुरू की गए थी इस रेलवे का यूकी केलिक नेक्सन कंप्यनी इस ट्रेन के साथ में उनके करार के अनुसार चल रहे थी 1952 में सभी रेल यंत्रना का राश्ट्रे करण किया गया था इस राश्ट्रिय करण के उपरोग्त रेल रूट और शकुंतला रेलवे का राश्ट्रिय करण से बंचित रही दस साल पहले यह करार भी समापत हो गया और इस कंपनी ने यह नैरोगेज चलाना बंद कर गया सभापति महोदे जुग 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 अगिन गाडी धुरान चे रैशा हवेत काडी अशा जुग जुग नैरोगेज मदे मी प्रवासला जाउन आनंद गितले ती बंद बडली त्यावेला सर्व विधर्वाला दुख जाला आणि तीच पुनर जिवन करनेची मागनी सर्व विधर्वा मदुन होते है शकुन्तला रेलवे विकास समिती आणि अनेक संगटना त्या साड़ी अंदोलन करताते आनि मनोन या नेरो गेज सा ब्राड गेज मदे रुपांतर रेलवे मंतराले नी करना आवश्चक है यह तीन जिल्ले से रेलवे जुड़ जाने के बाद में उद्ध्योगी की विकास तता कुरुशी उपस का परिवान सुलब हो जाएगा अचलपूर आदिवासी बेल्ट मेलगाट यह अत्माल अभी तक रेलवे से जुड़ा नहीं है इसके बाद में यह पुना मुंबई और देले से डाइरेक्ट कनेक्ट हो जाएगा कॉंग्रेश शासन में अनेक प्रयास तथा जनता के मांग के बाद भी इसे दुरलक्षित किया गया इस नेरो गेज रेलवे को ब्राड गेज में रुपान्तरन करने के लिए भूसंपादन करने की कोई जरूरत नहीं है रेल के पास में पर्याप्त जमीन उपलब्द है कुछ कानुन दिक्कते इसमें थी लेकिन अभी बहुत दूर हो गई है इसलिए मेरी आपसे नमर विननती है कि आपके माध्यम से रेलवे मंतरी जी से मेरी विननती है कि ब्रव प्रतिक्षित यवत्मा मुर्तिजापूर अचलपूर नेरो गेज शकुनतला इक्स्प्रेस का रुपान्तर ब्राड गेज में तिवरगती से करे और वह शुरू करे और पश्चिम विदर्व की शान रहने वाली शकुनतला रेलवे मागाश शुरू होना मागाश संभाग के विकास के लिए महत्वपूर्ण गटना रहेगी यह कदम सरकार उठाएगी ऐसी मैं उम्मीत करता हूँ धन्यवाद धन्यवाद मानी दॉक्टर अनिल जी